Hello friends, तो कैसे हैं आप लोग। वीवो ने अपनी काफ़ी अच्छी सीरीज वी सीरीज़ का V30 Pro smartphone launch कर दिया है। आज हम जानेंगे इसके फीचर्स के बारे में, क्या कुछ पैक किया है कंपनी ने। तो चलिए करते हैं बॉक्स को ओपन और करते हैं मोबाइल से प्रोटेक्शन को रिमूव। ये है ब्लैक कलर के साथ में slimmest smartphone Vivo V30 Pro। तो चलिए करते हैं मोबाइल को बूट। जब तक मोबाइल बूट होता है तब तक देख लेते हैं साथ में बॉक्स के अंदर क्या कुछ मिलता है हमको। बॉक्स के अंदर हमको मिल जाता है कि ये प्रोटेक्शन के लिए बेस्ट क्वालिटी का ट्रांसपेरेंट केस और ये कुछ डॉक्यूमेंटेशन और एक ये 80 वोल्ट का फास्ट अडेप्टर दिया गया है और साथ में मिल जाती है type A to C cable और एक ये सिम इजेक्टर टूल। तो इसको रख के चलिए रखते हैं साइड और देखते हैं मोबाइल के बारे में। मोबाइल का डिज़ाइन काफ़ी अच्छा बनाया गया है, ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है और ZEISS की ब्रांडिंग दी गई है और वीवो की भी ब्रांडिंग दी गई है बैक साइड के अंदर और ओरा लाइट दी गई है। 7.45 एम एम थिकनेस दी गई है और 188 ग्राम वेट दिया गया है और डिज़ाइन काफ़ी अच्छा बनाया गया है। बैक साइड में ग्लास दिया गया है और कलर भी काफ़ी अच्छा दिया गया है। तो चलिए देखते हैं हम इसकी डिस्प्ले क्लियरिटी के बारे में। इसके अंदर 6.78 इंचेस के साथ में full H D plus AMOLED display दी गई है, जिसके अंदर 120 एच जेड रिफ्रेश रेट दिया गया है और 2800 नीट्स पिक ब्राइटनेस दी गई है। डिस्प्ले क्लियरिटी काफ़ी अच्छी है और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। डिस्प्ले स्पीड भी काफ़ी अच्छी दी गई है। तो चलिए देखते हैं हम इसकी कैमरा क्लियरिटी के बारे में। अगर हम बात करें इसके अंदर कैमरा क्लियरिटी की, तो इसके अंदर रियर कैमरा 50 मेगापिक्सल का सोनी I am x nine twenty का सेंसर यूज़ किया गया है। साथ में 50 मेगापिक्सल का Sony I M X eight sixteen portrait camera दिया गया है मल्टी स्टाइल के अंदर। साथ में 50 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा दिया गया है। ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है।
और इसके अंदर फोर के सिक्सटी एफ पी एस में वीडियो रिकॉर्ड की जा सकती है। वीडियो की क्वालिटी काफ़ी अच्छी दी गई है। हम आपके सामने एक ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। वीडियो की क्वालिटी काफ़ी अच्छी दी गई है। और कैमरा क्वालिटी के अंदर पोर्ट्रेट मोड में हमको ये स्मार्ट ऑरा लाइट का फीचर काफ़ी अच्छा फीचर दिया गया है। इससे फ़ोटो की क्लियरिटी काफ़ी बेटर क्वालिटी रहती है, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर दिया गया है। इसे हम कलर को एडजस्ट कर सकते हैं। और कैमरा क्वालिटी के अंदर काफ़ी सारे फीचर दिए गए हैं। और इसके अंदर फ्रंट का कैमरा पंच होल कैमरा 50 मेगापिक्सल का दिया गया है। और ये एंड्रॉयड वर्जन 14 पर बेस्ड दिया गया है, फनटच ओएस 14 दिया गया है। और अगर हम बात करें इसके अंदर प्रोसेसर की, तो इसके अंदर मीडियाटेक डायमेंसिटी पी सौ प्रोसेसर दिया गया है। और इसके अंदर आईपी रेटिंग 54 दी गई है। और अगर हम बात करें इसके प्राइस के बारे में, तो इसके दो वेरिएंट आते हैं। इसका आठ जी बी दो छप्पन जी बी इकतालीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का है। और इसका बारह जी बी पाँच सौ बारह जी बी छियालीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का है। तो फ्रेंड्स, आपको कैसा लगा ये स्मार्टफोन कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।